जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग Book Value के बारे में समझेंगे कि Book Value kya hota hai तथा Book Value per share कैसे निकाला जाता है। कई बार जब आप किसी कंपनी के शेयर प्राइस को देखते होंगे किसी वेबसाइट पर, तो शेयर प्राइस के नीचे इस तरह का एक Book Value लिखा हुआ आता है। आपके मन में भी कभी ना कभी यह बात आया होगा कि आखिर यह Book Value होता क्या है, Share Market में इसकी ज़रूरत क्या है। तो इस वीडियो में हम लोग इसी के बारे में सीखने वाले हैं। वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है आपके लिए, पूरा देखिएगा, काफ़ी कुछ सीखने और जानने को मिलेगा आपको आज की इस वीडियो में। आइए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, Book Value kya hota hai। Book Value को अगर मैं आसान भाषा में आपको बताऊं तो Book Value का मतलब होता है अगर कल को कंपनी दिवालिया हो जाती है, डूब जाती है या बैंकरप्ट हो जाती है, तो कंपनी की जो संपत्ति है उसको जब बेचे जाएंगे तो कंपनी के पास कितना रुपया आएगा, इसी को Book Value कहते हैं। अब यह Book Value निकालने के लिए एक फॉर्मूला होता है assets minus liabilities, assets minus liabilities. अब यह असेट क्या होता है और लायबिलिटी क्या होता है, इसको बताने के लिए मैंने यहाँ पर दो वाक्य लिखे हुए हैं। समझिए, असेट्स को हिंदी में कहते हैं संपत्ति। संपत्ति यानी कि प्लांट, मशीनरी, जमीन, प्रॉपर्टी, कोई भी ऐसी चीज़ जो कंपनी की खुद की है, जो कंपनी को रन कराने में, कंपनी को चलाने में कंपनी की सहायता करते हैं, उसको असेट्स कहते हैं। और लायबिलिटीज मतलब समझिए कर्जा। कर्जा यानी कि कोई भी वस्तु, जमीन, रुपया कुछ भी हो सकता है जो कंपनी के खुद की नहीं है, किसी और की है और कंपनी को उसे लौटाना है, तो उसको कहते हैं लायबिलिटीज। अब समझिए कि Book Value निकाला कैसे जाता है। तो Book Value निकालने के लिए कंपनी के जो असेट्स हैं उसमें से लायबिलिटीज़ को माइनस कर दिया जाता है। एक, एक एग्जाम्पल के माध्यम से आप समझिए, मान लीजिए कंपनी के कुल असेट्स हैं पाँच सौ रुपये के, एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, और लायबिलिटीज़ है दो सौ रुपया। और अगर Book Value निकालना है तो क्या करेंगे, असेट्स माइनस लायबिलिटीज़ कर देंगे। तो यहाँ समझिए, जब पाँच सौ में से दो सौ रुपये घटा देंगे तो आ जाएगा तीन सौ रुपया। तीन सौ रुपया क्या हो गया, Book Value. जो जब कंपनी डूब जाएगी तो उसको, उसकी जो संपत्ति उसको बेचने के बाद तीन सौ रुपये आएगा कंपनी के पास। अब यह तीन सौ रुपये क्या आपको मिल जाएंगे? नहीं, ये टोटल रुपया जो है अब इसमें से जो जितने भी कंपनी के शेयर होल्डर हैं उनको दिया जाएगा। तो अब सवाल ये उठता है कि अगर आपके पास दस शेयर हैं, बीस शेयर हैं, तो आपको कितने रुपए मिलेंगे? मिलना है इसी तीन सौ में से। तो समझिए, इसके लिए आता है Book Value per share, यानी कि एक शेयर का प्राइस कितना है Book Value के हिसाब से। तो इसके लिए एक फॉर्मूला आता है दोस्तों, Book Value, यह Book Value निकल कर आया, और टोटल नंबर ऑफ शेयर्स, यह शेयर्स आउटस्टैंडिंग शेयर्स हैं, अर्थात कंपनी के कितने शेयर्स इस समय बाजार में पड़े हुए हैं। तो Book Value per share निकालने के लिए Book Value में से टोटल नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड कर देते हैं। तो Book Value आया है तीन सौ रुपया, और मान लीजिए टोटल नंबर ऑफ शेयर्स है वन हंड्रेड, मान लीजिए, सिर्फ मानना है कंपनी के इतने शेयर्स बाजार में पड़े हुए हैं। तो Book Value में जब हम लोग सौ से डिवाइड करेंगे, तीन सौ में सौ से डिवाइड करेंगे तो आएगा तीन रुपया। यह हो गया एक शेयर का कीमत Book Value के हिसाब से।
अब समझिए कि अगर आपके पास इस कंपनी के एक शेयर है तो आपको कितने रुपए मिलेंगे? तीन रुपये। अगर आपके पास पाँच शेयर्स हैं तो आपको मिलेंगे पंद्रह रुपये। अगर आपके पास पचास शेयर्स हैं तो आपको मिलेंगे डेढ़ सौ रुपये। समझ गए book value का क्या मतलब होता है? Book value का मतलब होता है जब कंपनी डूब गई तो कंपनी के पास कितने रुपए आएंगे उसके सारे संपत्ति को बेचने के बाद। तो जो रुपए आएंगे कंपनी के पास उसमें से अब कंपनी शेयर होल्डर्स को जो रुपया देगी उसको कहते हैं book value per share. तो उम्मीद करता हूँ आपको book value और book value per share क्या होते हैं, कैसे निकाला जाता है, अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर मन में कोई डाउट है या कुछ आप अलग नया जानना चाहते हैं तो मुझसे ज़रूर पूछिए, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।